अपकी बार 75 का पार नारा देने वाली बीजेपी को अपने दम पर बहुमत भी मिलता नहीं दिख रहा दिर्चस्प बात यह है कि इस बाल चुनाव में INLD से अलग होकर नई पार्टी बनाने वाले दुश्यन चोटाला की जननायक जनता पार्टी किंग मेकर के तौर पर उभर रही है हाला की एहम सवाल यही है कि जरुद पढ़ने पर दुश्यन चोटाला आखिर किसके लिए ट्रेक्टर चलाएंगे इसके अलावा दस अने विधायकों की भूमिका भी एहम हो गई इनमें आयनल्डी और निदलिय विधायक भी शामिल है तो आई यह जानते हैं कि आखिर हर्याना में सरकार गठन के लिए क्या-क्या विकल्प हो सकते हैं नमबर एक पून बहुमत में नहीं मिलने के चलते बीजेपी अपूरी तरह दुश्यन चोटाला के अलावा अन्य और निदलिय की जरुद होगी जेजेपी से बात नहीं बनने की सूरत में बीजेपी आयनल्डी, बीएसपी और अन्य को साथ कर पहुमत के आकड़े तक पहुँचने की कोशिश करेगी अगर 35 का ही आकड़ा फाइनल होता तो बीजेपी को 11 सीटों की दरकार होती ऐसे में निदलिय और आयनल्डी के समर्थन में भी बात नहीं बनेगी वही अगर बीजेपी दुशन चोटाला की जेजेपी को साथी है तो उसे सरकार बनाने में कोई मुश्किल नहीं आएगी लेकिन सीटों का आकड़ा 40 के करीब होने पर बीजेपी का काम निदली है और अन्य को साधने से बन सकता है विकल्प नंबल दो चुनाव से एन पहले कॉंग्रिस की ड्राइविंग सीट संभालने वारे भूपिंदर सिंग हुड़ा ने इस चुनाव में खुद को साबित किया है लोगसबा चुनाव में पस्त कॉंग्रिस में जान फुकते हुए उसे 35 के आकड़े पर पहुँचाते हुए दिखाई दे रहे हैं दुशेंग की जेजेपी ने इस चुनाव में जाट अंदोलन का मुद्दा बनाते हुए बीजेपी के खिलाफ चुनाव लड़ा था ऐसे में इस बात की संभावना जताई जा रही है कि वो कॉंग्रिस के साथ जा सकते हैं अगर अभी तक के रुजहान नतीजों में तबदील होते हैं तो कॉंग्रिस को भी बहुमत के लिए 11 सीटों की दरकार होगी ऐसे में जेजेपी के साथ गटबंदन होने पर कॉंग्रिस को सरकार बनाने में मुश्किल नहीं आएगी और विकल्प नमबर थी अगर दुश्यन चौटाला कॉंग्रिस के साथ जाते हैं तो दोनों मिलकर गटबंदन सरकार बनाएंगे ऐसे में बीजेपी को सत्ता से बाहर रखने के लिए कॉंग्रेस करनाटक मॉडल को अपना सकती है ऐसा हुआ तो उसे दुशेन चोटाला को CM पत देने में भी दिक्कत नहीं होगी फिलहाल बीजेपी और कॉंग्रेस दोनों ही खेमों में हलचल तेज है प्रदेश में सरकार गठन को लेकर क्या तस्वीर बनती है इसके लिए भी इंतजार करना होगा इंडिया नूज वारिल की रिपोर्ट